सुनील पांडे विहार के सियासत में एक ऐसा नाम है जिनका जुरुम की दुनिया से लेकर राजनीती तक का सफर बड़ा दिल्चस्प रहा है भोजपूर के तरारी विदानसवा से चार बार विधायक रहे सुनील पांडे आद बीजेपी में सामिल हो गए हैं बीजेपी कारियाले में रविबार को प्रदेश अद्यक्ष दिलीब जायशवाल ने उन्हें बीजेपी की सदश्यता दिलाई बीजेपी में सामिल होने से पहले सुनील पांडे पसुपती कुमार पारस की राष्टिय लोग जनसक्ती पार्टी में थे चार बार की विधायक रह चुके सुनील पांडे को बीजेपी में सामिल करने की तयारी आगामी विदानसबा चुनाव को लेकर काफी पहले सुरू हो गई थी रविवार को आखिरकार पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष दिलीब जाइश्वाल ने प्रदेश कार्याले में सुनील पांडे और उनके बेटे विसाल प्रसांद को बीजेपी की सदश्यता दिला दी माना जा रहा है कि तरारी विदानसबा सीट पर होने वाले उप्चुनाव में बीजेपी शुनील पांडे के बेटे विसाल पांडे को मिद्वार बनाएगी इस सीट पर भागपा माले का कबजा रहा है और बीजेपी हर हाल में इसे अपने पाले में करना चाती है और शुनील पांडे इसी सीट से विधायक रह चुके हैं वहीं पूर्वे विधायक शुनील पांडे ने बीजेपी का दामन थमते ही जैश श्रीराम का नारा लगा दिया। शुनील पांडे ने कहा कि वे लंबे आर्से से एंडिये के कार्यकरता के तोर पर काम करते रहे हैं। लेकिन अब अपनी पार्टी बीजेपी में सामिल हो गए हैं। उनका मक्षद आगामी विधानसबा चुनाव में पार्टी को जीत दिलाकर सरकार बनवाना है। शुनील पांडे की चवी बहुबली की रही है और 34 साल के उमर में वे साल 2000 के विधानसबा चुनाव में पहली बार जीत हासिल कर विधायक बने थे। शाल 2000 में समता पार्टी के टिकट पर पहली बार पीरो से चुनाव जीता। उसके बाद फरवरी 2005 और अक्टुमबर 2005 में हुए उपचुनाव में भी उन्होंने इसी सीट पर जीत दर्ज की। शाल 2010 में सुनील पांडे ने जेड्यू के टिकट पर तरारी से चुनाव जीता था। 2015 में उनके खिलाप आफरादिक मामलों को देखते वे जेड्यू ने उनसे किनारा कर लिया तब नितीज कुमार महा गडबंदन के साथ थे। 2015 में सुनील पांडे की पत्नी गीता पांडे लजेपी के टिकट पर तरारी से चुनाव मेदान में उत्री लेकिन उन्हें हार का सामना करना पड़ा। 2020 के विदानसवा चुनाव में शुनील पांडिर निर्दलिय चुनाव मेदान में उत्रे और दूसरे नंबर पर रहे BJP के कोसल विध्यारती इस चुनाव में तीसरे नंबर पर चले गए थे और जीत शुदामा प्रसाद की हुई थी अब सुदामा प्रसाद आरा लोक्षबा सीट पर जीत हासिल करने के बाद शंसद जा चुके हैं और तरारी सीट पर विदानसवा उप्चुनाव होना है गोर करने वाली बात यह है कि बिहार में इन दिनों बाहुबलियों के अच्छे दिन चल रहे है पिछले दिनों पूर्व विधायक अनंत सिंको कोट ने बरी किया और अब सुनील पांडे की बीजेपी में एंट्री हो गई है बिहार में एंड ये और खासतोर पर बीजेपी जिस रणनीती के साथ आगे बढ़ती दिख रही है वे ये बता रहा है कि 2025 के विधानसबा चुनाव की 27 एक बार फिर बाहुबलियों से सजी हुई होगी फिलाल सबको इंतजार तरारी विधानसबा उपचुनाव की घोशना और वहां सुनील पांडे के बेटे विसाल प्रसांथ को मिदवार बनाए जाने का है खेर आपका इस खबर को लेकर क्या कुछ कहना है कमेंट सेक्षन में जरूर बताए फिलाल इतना ही आगे की अपडेट के लिए बने रहीए लाइव टीवी न्यूस के साथ धन्यवाद